नमस्कार, welcome to nursingSmart. nursingSmart के YouTube Channel पर एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। Dr. RML और SG PGI Lucknow की प्रिपरेशन के लिए आज के इस सेशन में हम देखेंगे कुछ और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन देखिए, if brain, if brain is coded as 4 23 11 16 then what will be the code for clerk. यहाँ पर क्या बोल रखा है, ब्रेन को इसने कोड कर दिया 4 20 3 11 16 से, तो क्लर्क को कैसे कोड करोगे? एक बार देख लेते हैं कि ब्रेन को इसने किस तरीके से कोड किया होगा। बी की जगह इन्होंने लिखा है 4, आर की जगह लिखा है 20, ए की जगह लिखा है 3, आई की जगह लिखा है इन्होंने 11 और एन की जगह लिखा है इन्होंने 16। दो तीन में हमें समझ में आ जाएगा, ज़्यादा नहीं करना होता एग्जाम्स में। और आप ये मत समझिएगा कि क्वेश्चन आपको अगर डायरेक्टली आपका आपको पूछा होता तो चीज़ें अलग होती हैं, आपसे डायरेक्टली ऑप्शंस के, के थ्रू आपकी नज़र आपके हमेशा रहनी ही चाहिए। बी जो है खुद 2 पे आता है, 2 का 4 कैसे हुआ भाई, प्लस टू हुआ। आर जो है खुद 18 पे आता है, प्लस 2 कर दिया तो 20 हो गया। ए खुद 1 पे आता है, ये 18 पे था, ए 1 पे आता है, प्लस 2 किया तो 3 हो गया। आई जो है खुद 9 पे आता है तो प्लस 2 किया तो 11 हो गया। एन खुद जो है 14 पे आता है, प्लस 2 किया तो 16 हो गया। इसका मतलब जो अल्फाबेट्स हैं उनमें उनकी पोजीशन में आपको प्लस टू करना है। सी की पोजीशन 3 की है, प्लस टू करोगे तो क्या आ जाएगा, 5। ऑप्शंस में नजर रखते जाना, ए नहीं है, बी नहीं है, सी नहीं है, डी ऑप्शन मिल गया है। लेकिन फिर भी आप एक बार के लिए एक अल्फाबेट का और देख लीजिएगा। एल जो है खुद 12 पे आता है तो इसमें प्लस 2 करोगे तो कितना हो जाएगा, 14 हो जाएगा। ई जो है वो कितने पे आता है, 5 पे आता है, तो 2 करोगे तो 7 आ जाएगा। देख लीजिएगा, आपको सीरीज में सारी चीज़ें हैं वो उसी क्रम में नजर आ रही हैं। ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, select the option that is related to the third term on the same basis as the second term is related to the first term. Cricket, देखिए फर्स्ट और सेकंड टर्म जिस तरीके से रिलेटेड है वैसे ही थर्ड और फोर्थ टर्म होने चाहिए। क्रिकेट का 11 से क्या रिलेशन है, देखते ही समझ में आ जाना चाहिए कि क्रिकेट में एक साइड में खिलाड़ी कितने होते हैं। क्रिकेट में एक साइड में खिलाड़ी होते हैं भाई टोटल 11, तो फुटबॉल की भी टीम्स में एक साइड में 11 प्लेयर्स ही होते हैं। ऑप्शन ए क्लियर है, क्योंकि इसके अलावा आपको इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, if A at the rate B means A is the father of B. यहां पर एट द रेट का मतलब क्या है, फादर है। ए प्लस बी का मतलब क्या है, A is the wife of the B, and A minus B का मतलब माइनस का मतलब क्या हो गया, mother of B. Then what does P plus Q at the rate R minus S means. बनाएंगे हम ट्री बनाएंगे, फैमिली ट्री बनाएंगे।
P plus Q, P plus Q कहाँ पर है देखिएगा, सेकंड नंबर वाला पी प्लस क्यू का मतलब देखिए यहाँ पर क्या है। पी प्लस क्यू का मतलब P is the wife of Q, P is the wife of Q, तो पी का निशान माइनस का आएगा, क्यू का निशान प्लस का आएगा और ये एक लाइन में आएंगे, ठीक है। Q at the rate R, Q at the rate R, Q मद फादर है किसका, आर का, क्यू फादर है किसका, आर का, तो जिस जो बेटा, बेटा है बेटी होगी, नीचे हमने रख दिया। R minus S, R minus S का मतलब आर मदर है किसकी, बी की, आर मदर है किसकी, सॉरी एस की, तो एस यहाँ पर और नीचे आ गया और आर का जेंडर क्या हो गया, माइनस का हो गया, समझ लीजिएगा। अब क्या हो गया, एस की मदर आर, आर का, अ, फादर जो है वो कौन हो गया, अ, आर का फादर कौन हो गया भाई, अ, मदर के पिताजी क्या हो गए भाई, मदर के पिताजी नाना जी हो गए और नाना जी की वाइफ क्या हो गई, नानी हो गई। तो P is the grandmother of S. Question का आंसर आपको समझ में आ जाना चाहिए। पी जो है वो एस की क्या है, नानी है। पी जो है वो एस की क्या हो गई भाई, यहाँ पर नानी हो गई, क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, out of the given options three are similar in certain manner, however one option is not like the other three, select the option which is different from the rest. देखिएगा वी एस वाई, ये देखिए एक एक ही दे रखे हैं यहाँ पर, और कौन सा इनमें से अलग है, मेल नहीं खा रहा। वी एस तो पहले आ जाएगा, वाई बाद में आएगा, तो देख लेते हैं बार वी और वाई में कितना डिफरेंस है। U V W X Y कितना हो गया भाई, डब्ल्यू एक्स वी के बाद में क्या आता है, U V W, W X Y, तो क्या आ गया भाई, प्लस तीन हो गया। एस क्या आता है भाई, पहले आता है, तो क्या हो रहा है भाई, आर एस टी यू वी, तो वी से कितना पहले चला गया, एक दो तीन, ये माइनस तीन, बीच का अक्षर माइनस तीन है, लास्ट वाला प्लस तीन है। देखते हैं सब में यही चल रहा है क्या, के एच एन, के और एन में कितना फर्क है, L M N plus three हो रहा है। के और एच में रिलेशन देखते जाइएगा, जी एच आई जे के, तो एक दो तीन, यस माइनस थ्री हो रहा है। पी एम एस का भी देख लीजिएगा, पी एम एस, तो Q Q R S plus three हो गया इसका मतलब, ठीक है। एम का देख लीजिएगा, जे के एल एम एन ओ पी, एक दो तीन, मतलब माइनस तीन हो रहा है, ये भी ठीक है। U V E, U V E plus तीन हो रहा है क्या, यू, यू से ई जी नहीं हो रहा, ए से प्लस पाँच तो तभी हो गए, इसका मतलब स-, इन सब में ए बी सी के अंदर एक ही पैटर्न फॉलो हो रहा था।
फर्स्ट के और लास्ट के अल्फ़ाबेट्स में प्लस तीन का और फर्स्ट के सेकंड के अल्फ़ाबेट्स में माइनस तीन का फ़र्क था, इसमें कोई रिलेशन एस्टेब्लिश नहीं हो रहा। यही answer correct. In a certain code language B G C mean C me means let's wait for her. Fee ji fee ली जी का मतलब होता है कम वेट here, ऐसे क्वेश्चन बहुत बार आते हैं एग्जाम्स में। मी डी बी टी का मतलब है let's play with her. What is the code for four. देखिएगा आपको ज़्यादा इसमें कोई मेहनत नहीं करनी होती। B G C me, B G C C me, इसका मतलब क्या हुआ भाई यहाँ पर, let's wait for her. Let's हर एक वर्ड का एक एक मतलब है, let's wait for her, clear है। यहाँ पर दूसरा क्या देख दिखा रखा है आपको, फी ली जी, फी ली जी का मतलब क्या है, कम वेट here, clear है। तीसरा क्या है, मी डी बी टी, मी डी बी टी मतलब लेट्स प्ले विद हर। समझ में आ गया। अब देखिएगा आप, लेट्स, लेट्स इसमें भी आ रहा है, हर इसमें भी आ रहा है, हर इसमें भी आ रहा है, ये दोनों नहीं मिल रहे। इसका मतलब यहाँ पर दो, दो चीज़ें मिल रही हैं, उनका मतलब लेट्स हर है। अब हमें एग्जैक्टली नहीं पता किसका क्या मतलब, और हमें जानना भी नहीं, क्योंकि हमें तो फोर का मतलब जाना था, हमें तो एक्सक्लूड करना है। देखिए दोनों में क्या कॉमन है, बी इसमें है, इसमें है क्या, यस है, बी कॉमन आ गया। एक क्या कॉमन है, मी कॉमन है, मी कॉमन है। इसका मतलब क्या हो गया, मी और बी का मतलब क्या हो गया, लेट्स हर। सेम ऐसे ही फी ली जी, फी ली जी, जी देखो इसके अंदर है, जी इसके अंदर भी है, बचा क्या, दोनों के अंदर कॉमन क्या आ रहा है भाई, कम आ रहा है क्या दोनों में, जी नहीं आ रहा, वेट आ रहा है, यस वेट आ रहा है। इसका मतलब जी का मतलब क्या है, वेट है, ठीक है ना। जी का मतलब मी और बी का, बी और बी और मी और बी का मतलब क्या हो गया, लेट्स हर हो गया। जी का मतलब क्या हो गया, वेट हो गया। इसका मतलब फोर के लिए क्या बचा जी, सी बचा। ये तो इनका तो मतलब अलग हो गया। बी और जी का मतलब, बी और मी का मतलब हो गया लेट्स हर, जी का मतलब हो गया वेट, सी का मतलब क्या हो गया, फोर हो गया। तो ये इसी तरीके से क्वेश्चंस को हमें करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, find the missing term in the following series. इस सीरीज में मिसिंग टर्म कौन सा, सेकंड ही पूछ लिया। अगले वालों में रिलेशन देख लीजिए, Z X B D B F कैसे हो गया। जेड के बाद में क्या आता है, ए आता है, A B C D plus four हो रहा है।
एक्स के बाद में क्या आता है? Y Z A B plus four हो रहा है। बी के बाद में क्या आता है? C D E F plus four हो रहा है। तो देख लेते हैं इसमें भी प्लस फोर से आगे वाला बन रहा है क्या, तो फिर तो हमें यहाँ पर भी प्लस फोर कर देंगे आरबीडी का। डी के बाद में E F G H S H आ रहा है, क्लियर है। बी के बाद में प्लस फोर में क्या आ जाएगा जी? C D E F, F आ रहा है। एफ के बाद में क्या आता है जी? जी एच आई जे, यही आ रहा है, मतलब प्लस फोर हो रहा है। तो आर पी टी में प्लस फोर करते चले जाइए। R S T U V, V आ गया। पी के बाद में Q R S T, T आ गया। टी के बाद में यू वी डब्ल्यू एक्स आ गया, वी टी एक्स आ गया इसका आंसर। और दोस्तों जितनी ज़्यादा प्रिपरेशन आप इन चीज़ों की करोगे, प्रैक्टिस करोगे, उतना ही ज़्यादा आपको एग्जाम से फ़ायदा। आप सोचते हो कि हमें तो ऐसी चीज़ें आती हैं, जी नहीं, कोई फ़ायदा नहीं है आपको ऐसी चीज़ें अगर आप आती भी हैं तो। जब तक आप ऐसी चीज़ों की प्रैक्टिस नहीं करेंगे कोई फ़ायदा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, select the pair that is related on the same basis of the pair given in the question P D N S A Q. देखिए इनमें जो रिलेशन है पी डी एन से क्या बना, एस ए और क्यू बना। पी के आगे एस आता है, क्यू आर एस प्लस तीन, डी के माइनस में आता है ए, तो डी के माइनस में क्या आएगा, सी बी ए माइनस तीन हो गया। एन के प्लस में आएगा ओ पी क्यू प्लस तीन, प्लस तीन माइनस तीन प्लस तीन, ऐसा किसी में बैठ रहा है क्या, वही आपको यहाँ पर ऑप्शन में आ जाएगा। एस एच बी प्लस तीन माइनस तीन और प्लस तीन आपको करना है। एस का प्लस क्या होता है, टी यू वी एस सही बैठ रहा है। एच का माइनस तीन क्या होता है जी, C D E F G H, एक दो तीन ई आता है जी, क्लियर है। बी का प्लस तीन क्या आता है, सी डी ई, ई आता है जी। पहला ही ऑप्शन हमें मिल गया है, और भी आप करके देख लीजिएगा। T P A V N B मिलता है क्या, यू वी, ये ऑप्शन गलत हो गया, प्लस टू हो गया। के के आगे एल एम प्लस टू हो गया, एल के आगे एम एन ओ प्लस तीन हो रहा है। एस के पीछे में एस से पी क्यू आर एस एक दो तीन, यहीं पर गलती हो गया, ये भी माइनस टू कर दिया, तो ऑप्शन क्या करेक्ट आ गया आपका ए। क्वेश्चन देखिएगा, select the pair that is related on the same basis to the pair given in the question. Steering car, steering जो है वो कार को चलाते हैं, वैसे ही फैन सीलिंग को चलाता है क्या, जी नहीं। वॉल क्लॉक को चलाती है क्या, जी नहीं। फर्नीचर कारपेंटर को चलाता है, जी नहीं। व्हील व्हीकल को चलाते हैं, यस, ऑप्शन करेक्ट है।
Arrange the given words in the sequence in which they occur in the dictionary, यानी डिक्शनरी के हिसाब से यानी अल्फाबेटिकली आपको उनका अरेंज करना है। देखिएगा क्वेश्चन में H heckled, hacker, habitat, halogen, halfway, H A H A H A H A H A, तो सब में सेम आ रहा है जी, ठीक है। इसके बाद तीसरा अल्फाबेट देखिएगा C C B O L, B वाला सबसे पहले आएगा, इसका मतलब तीसरे नंबर का सबसे पहले आएगा, यानी कि बी और सी तो नहीं हो सकते, ऑप्शंस में बी और सी तो नहीं है, तीसरा ऑप्शन का सबसे पहले आएगा। अब दूसरे नंबर पर कौन सा आएगा, बी वाला आ गया है हमारे पास में। अब देखिए क्या बचा भाई, सी यहाँ पर हैकल्ड में भी है, सी हैकर में भी है, दो तीसरा नंबर का चला गया। चौथे नंबर पे यहाँ पर के है, इसमें भी के है, इसमें एल है और इसमें ई है, तो ई वाला पहले आएगा, मतलब दूसरा नंबर का इसके बाद में आएगा। ये देखिए अब आपको ऑप्शन कौन सा मिल चुका है, डी मिल चुका है। इसके आगे आपको देखने की जरूरत ही नहीं है, देखने की जरूरत नहीं है आपको, ऑप्शन जो डी एकदम क्लियर कट करेक्ट हो गया है। Select the option that is related to the third term in the same way. देखिए लगभग सेम उसी तरीके के क्वेश्चन हैं हम जो कर रहे हैं। ओ वी वाई कैसे बना, एस जेड सी कैसे बना जी, देख लेते हैं, वैसा ही रिलेशन कर देंगे। P Q R S plus four हो गया, W X Y Z plus four हो गया, Z A B C plus four हो गया, प्लस फोर हो रहा है, इसका मतलब F R W, G H I J J आएगा, S T U V V आएगा, X Y Z A A आएगा, J V A, J V A आ जाएगा, आंसर करेक्ट है। आज के इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन हम देखने वाले हैं यहाँ पर। Manisha and Sanjana are good in geography and Hindi. देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, मनीषा और संजना, लिखना पड़ेगा आपको। मनीषा संजना जो है वो किस में अच्छे हैं, ज्योग्राफी और हिंदी में अच्छे हैं। कर दीजिए। आकांक्षा, आकांक्षा एंड मनीषा हिंदी केमिस्ट्री, आकांक्षा और कौन, मनीषा, किसमें अच्छे हैं भाई, हिंदी और केमिस्ट्री में अच्छे हैं। क्लियर है। Akanksha, Preksha and Naman are chemistry and English. Akanksha, Preksha and Naman ये किस में अच्छे हैं भाई, कौन से सब्जेक्ट्स में अच्छे हैं, केमिस्ट्री एंड इंग्लिश में अच्छे हैं। क्लियर है। Naman, Akanksha are good in chemistry and maths. Naman, Akanksha किसमें अच्छे हैं? केमिस्ट्री और मैथ्स में अच्छे हैं। क्लियर है। Preksha and Sanjana are good in English and geography. Preksha and Sanjana किसमें अच्छे हैं भाई? इंग्लिश और ज्योग्राफी में अच्छे हैं। क्लियर है। अब देखिएगा आप क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है, who among the following is good in chemistry, English and maths. इनमें से कौन सा केमिस्ट्री में भी अच्छा है, इंग्लिश में भी अच्छा, मैथ्स में भी अच्छा, लेकिन हिंदी में अच्छा नहीं है। हमें यही देखते जाना है। मनीषा इन तीनों सब्जेक्ट्स में अच्छी है क्या? यहाँ से ओमिट करते जाएंगे हम। केमिस्ट्री, इंग्लिश, मैथ्स। मनीषा का नाम केमिस्ट्री, इंग्लिश, मैथ्स देखिए, और हिंदी में अच्छी नहीं होनी चाहिए, लेकिन देखो ये हिंदी में अच्छी है, इसलिए मनीषा का तो नाम आप ही हटा दें तो ही ठीक है। यहाँ से ऑप्शन में इनकरेक्ट हो गया, यहीं पर ही वो हिंदी में अच्छी है, हिंदी में अच्छी नहीं होनी चाहिए थी। आकांक्षा केमिस्ट्री, इंग्लिश, मैथ्स में अच्छी है क्या? आकांक्षा कहाँ पर है? हिंदी में अच्छी है, इसलिए ऑप्शन इनकरेक्ट हो गया। हिंदी में अच्छी होनी नहीं चाहिए थी। आकांक्षा का नाम देखो हिंदी के सामने आ गया, नहीं है। Naman chemistry, English, maths. Naman का नाम कहाँ से शुरू हुआ? केमिस्ट्री में अच्छा है, इंग्लिश में अच्छा है, नमन का नाम मैथ्स में भी है, नमन का नाम कहीं पर भी हिंदी में नहीं आया, इसका मतलब ऑप्शन ये करेक्ट है। प्रेक्षा का भी हम देख लेंगे। प्रेक्षा किस किस में अच्छी है? प्रेक्षा केमिस्ट्री में अच्छी है क्या? जी है। इंग्लिश में अच्छी है क्या? जी है। मैथ्स में अच्छी है क्या प्रेक्षा? प्रेक्षा मैथ्स में अच्छी नहीं है, नहीं आया हमें। और प्रेक्षा का नाम हमें कहीं पर हिंदी में भी यहाँ पर नहीं मिला, इसलिए हमें इसको ऑप्शन को इनकरेक्ट है। नमन यहाँ पर करेक्ट आंसर मिल गया है। आज के इस सेशन में इतना ही, मिलेंगे वेरी नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.